ये इस पूरे सेक्शन का हार्ट है कि इसको समझें कि Solar Cell बनता कैसे बन, बनने का तो मैंने थोड़ा सा आपको बता दिया ऑलरेडी, उससे ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है इस इस कम अज़ कम इस कोर्स की हद तक के। लेकिन वो फिर ऑपरेट कैसा करता है उसके लिए भी काफ़ी सारी थ्योरी ऐसी है जो कि बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। मैं उस उतनी सारी कॉम्प्लिकेटेड थ्योरी में नहीं जाऊंगा, लेकिन बहुत ही आसान तरीके से किसी तरह आपको समझाऊंगा कि ये Solar Cell चलता कैसे है, ऐसे बिजली कैसे डेवलप होती है। तो ये, ये इस सारी इसमें इस सेक्शन के अंदर जो है ये इसके बारे में बात करेंगे कि इनके इसमें क्या टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है, जो कि साइंस क्या इन्वॉल्व है, टेक्नोलॉजी नहीं, जिससे ये Solar Cell की सारा काम चलता हो। तो पहली बात तो जो आप हम सब अभी तक अच्छी तरीके से जानते हैं कि सूरज की जो शुआएँ, सूरज की जो एनर्जी है, ख़ासतौर पे विजिबल स्पेक्ट्रम 400 से लेकर 750 तक के वो नैनोमीटर, वो वाली एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब हो रही है, ठीक है ना। वो सबसे पहले बुनियादी बात ये है। तो अब हर चीज़ में अब हर चीज़ में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बाज़ जगह इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं वो बिल्कुल बाइंड होते हैं, बाज़ जगह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बिल्कुल फ्री होते हैं। जैसे आप मेटल ले लें, मेटल्स के अंदर बहुत सारे मेटल को ऐसे कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक गैस होती है उसके अंदर, तो वो इलेक्ट्रॉन फिरते रहते हैं। तो वो मेटल्स में फिर इलेक्ट्रॉन यहाँ से वहाँ तक कैसे जाते हैं? वो सिर्फ उस वक्त जाते हैं जब आप उसमें बैटरी लगाते हैं, कोई पोटेंशियल देते हैं उसको। तो इलेक्ट्रॉन का होना ज़रूर इस इस बात की इंडिकेशन नहीं है कि इलेक्ट्रिसिटी वहाँ से चलेगी। इलेक्ट्रिसिटी चलने के लिए पोटेंशियल की ज़रूरत, वोल्टेज की ज़रूरत है। हाँ, तो मेटल में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसमें आप थोड़ा सा वोल्टेज लगाएं तो फिर वो इलेक्ट्रिसिटी चलने शुरू हो जाती है। सेमीकंडक्टर्स में जो ये सिलिकॉन है, जो आप ग्रुप फोर की मैं बात बता रहा था ना, कार्बन, सिलिकॉन, टिन, ये वाली सारी चीज़ें ना, ये सेमीकंडक्टर्स हैं। सेमीकंडक्टर का जैसे नाम आपने देखा, सेमी कंडक्टर। सेमी कंडक्टर का मतलब ये है कि कभी वो कंडक्ट करेंगे, कभी वो कंडक्ट नहीं करेंगे। तो वो ज़ीरो और वन वाली जो बात है ना, इसी वजह से आपके सारे कंप्यूटर्स में ये सिलिकॉन बेस्ड चिप्स लगे हुए होते हैं। कभी वो कंडक्ट करते हैं तो वन हो गया, कभी कंडक्ट नहीं हुआ तो वो ज़ीरो हो गया। वो बाइनरी सिग्नल लेके आप जो मर्जी कर लें, गूगल पे आप चले आए, टिकटॉक पे चले आए, लेकिन वो बुनियादी प्रिंसिपल वही है। तो ये सेमी कंडक्टर की बहुत खसूसियत है कि कुछ कंडीशंस के अंदर वो वो कंडक्टर हो जाते हैं और कुछ कंडक्टर्स के कुछ सेक्शन कुछ सिचुएशंस के अंदर वो बिल्कुल इंसुलेटर बने रहते हैं। और फिर तीसरी चीज़ वो होती है सिरामिक्स जैसे होते हैं, बिल्कुल ऐसे उसकी बाइंडिंग इतनी होती है इलेक्ट्रॉन्स की आपस में कि वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, उसमें से फिर कंडक्शन कोई नहीं होता, वो फिर इंसुलेटर हो जाता है। तो मेटल हुआ, इंसुलेटर हुआ और बीच में ये सेमीकंडक्टर हुआ। अच्छा, क्या कंडीशन ऐसी है जिसके अंदर ये कंडक्टर बन जाएंगे। उसकी कंडीशन ये है कि कोई एनर्जी आए बाहर से इतनी हो कि वो एक्साइट करे उस इलेक्ट्रॉन को जो सेमीकंडक्टर के अंदर है। सिलिकॉन का जो एनर्जी चाहिए वो 1.5 EV, EV is a unit of energy, अगर आपको याद हो पहले लेक्चर से, तो उतनी एनर्जी अगर उसमें हो तो वो बड़ी आसानी से निकल जाता है। तो ये जो सूरज का जो स्पेक्ट्रम हमने देखा था फोर हंड्रेड फिफ्टी से सेवन हंड्रेड फिफ्टी नैनोमीटर तक के, वो नैनोमीटर तो उसमें लेंथ में है ना, उसको चेंज कर सकते हैं एनर्जी में। आपको पता है कि उसका कनेक्शन क्या है एनर्जी का और वेवलेंथ का। तो इसका जो पीक है ना, इस जैसे आपने देखा था ऐसी पीक जा रही थी उसके अंदर, तो जो पीक है वो 1.5 ईवी है। तो इसका मतलब वो जो सूरज, ये बड़ी अच्छी बात ये इसी वजह से सिलिकॉन को इस तरह इस्तेमाल है कि एक तो ये कि चीप है बहुत सारा, सैंड जो है, sand, silicon oxide is sand, तो it's very cheap resource material, तो वो है, उसको फिर अगर कार्बन से मिला के बना लें सिलिकॉन, प्योर सिलिकॉन, तो then you have a very nice material to make a solar cell. लेकिन वो पीक जो है सोलर स्पेक्ट्रम की, वो इस तरह से आती है कि वो उस बिल्कुल मैच कर जाती है जितना उसको सिलिकॉन में एनर्जी की ज़रूरत हो इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने के लिए। तो वो जब एब्जॉर्ब होगी वो लाइट, वो 1.5 ईवी वाली, तो वो इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाता है। इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ तो इसका मतलब आपके पास कम अज़ कम ये सिचुएशन आ गई कि एक तार का एक पीस है जिसमें इलेक्ट्रॉन है जो कि मूव हो सकता है। अब जैसे मैंने पहले बात बताई थी कि तार में से इलेक्ट्रॉन होना ज़रूर सिर्फ ज़रूरत नहीं है बल्कि वोल्टेज होना भी ज़रूरत है। तो उसको वोल्टेज कहाँ से लाएंगे? तो प्योर सिलिकॉन जो होता है वो बिल्कुल गैर इस्तेमाल की चीज़ है, वो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, कोई इस्तेमाल नहीं होता प्योर सिलिकॉन। उसमें कुछ इम्प्योरिटी मतलब डोपिंग, कोई ख़ास स्पेशल चीज़ ऐड करते हैं तो फिर ये ऐसी चीज़ बनती है जिससे कुछ इस किस्म का इलेक्ट्रॉन एक्साइटेशन ज़रूर हो सकता है। तो उसमें अगर आप ऐसी चीज़ें, सिलिकॉन फोर है ना, उसमें ग्रुप फाइव के फॉस्फोरस है, आर्सेनिक है, ये अगर उसमें डालेंगे तो एक एक्स्ट्रा उसमें इलेक्ट्रॉन आ जाता है। फोर से फाइव में चले गए ना तो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ जाता है। तो वो ऐसी चीज़ बन जाती है जो कि इलेक्ट्रॉन दे सकती है। अगर आप ग्रुप थ्री मतलब गैलियम हुआ, एल्यूमिनियम हुआ, वो ऐड करें तो इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया, तो एक नई चीज़ शुरू होती है जिसको कहते हैं होल। होल और इलेक्ट्रॉन बिल्कुल एक ही तरीके की चीज़ होती है, एक का चार्ज पॉजिटिव होता है, एक का चार्ज जो है वो नेगेटिव होता है, लेकिन वो चलते उसी तरीके से हैं, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें इनको मिलाए बगैर Solar Cell नहीं बन सकता। अगर आपने उसमें आर्सेनिक और ग्रुप फाइव के एलिमेंट उसमें मिला लिए तो वो एन टाइप सिलिकॉन बन जाता है, नेगेटिव टाइप, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आपने ग्रुप थ्री में मिला लिए गैलियम वगैरह तो वो पी टाइप बन जाता है, ठीक है। इससे ज़्यादा इतना सिर्फ इतना समझ लें तो बहुत बड़ी बात, बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये दो चीज़ें पी टाइप एन टाइप, अब ये दोनों जो है ना, एक से होल आता है, एक से इलेक्ट्रॉन होता है।
और इलेक्ट्रॉन होल जो है वो बिल्कुल एक ही तरह की चीज़ है, सिर्फ उनके चार्ज मुख्तलिफ। तो अगर आप उनको मिला लेना तो फिर पी एन जंक्शन बन जाता है। वो वो समझें तो फिर आपको पता चल जाएगा कि फिर ये, ये कैसे बनता है Solar Cells. अब ये पी टाइप सिलिकॉन है, ये एन टाइप सिलिकॉन है, इनको दोनों को मिला लिया, एक में इलेक्ट्रॉन है और एक में होल है। तो वो कहेंगे जी मैं सारे इलेक्ट्रॉन तो इधर हैं, उधर तो कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो ये बड़ी अननेचुरल सी चीज़ होती है। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये राइट साइड पे एन टाइप है ना, इससे ट्रांसफ़र होके पी टाइप में चले जाते हैं। और जो जो पी टाइप है जहाँ पे होल्स हैं वहाँ पे वो होल कहते हैं जी यहाँ तो सब सारे होल तो यही हैं, वहाँ पे कैसे जाएं? तो वो फिर वो वहाँ पे तो कोई होल नहीं है, तो वो वहाँ चले जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जो है वो एन टाइप से निकल के पी टाइप की तरफ जाते हैं, होल जो है वो पी टाइप से निकल के एन टाइप की तरफ जाते हैं। तो क्या हुआ इसका मतलब? अब ये देखें इस तरह का एक जंक्शन बनता है कि जहाँ बीच में ये इलेक्ट्रॉन और होल एक दूसरे से मिलते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, दोनों के अपोजिट साइन है ना, तो उसमें ख़त्म हो गए। अब वो जो लेफ्ट साइड से जो चला था वो था ना एन टाइप था, वहाँ से इलेक्ट्रॉन चला, वो ख़त्म हो गया। इसका मतलब लेफ्ट साइड पे इलेक्ट्रॉन की नंबर कम हो गए, इसका मतलब वो पॉजिटिव हो गया पोटेंशियल, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कम हो गया। उल्टा होता है राइट साइड की, राइट साइड पे पॉजिटिव हो गया पोटेंशियल, इसका मतलब ये पोटेंशियल ये हो गया और इसका पोटेंशियल ये हो गया। इसको कहते हैं वोल्टेज, है ना, यहाँ का पोटेंशियल ज़्यादा, यहाँ का पोटेंशियल कम। अब वो ये चीज़ चाहिए, इलेक्ट्रॉन तो मिल जाएगा, अभी इलेक्ट्रॉन अभी बनाएंगे उसको एक मिनट में, ये पोटेंशियल चाहिए जो कि इलेक्ट्रॉन को ड्राइव करे। वो पोटेंशियल उसी तरीके से बनता है जब ये पी एन टाइप की मटेरियल उसको आप मिला दें, है ना। अब वो चलो अब वोल्टेज जमा हो गई, अब क्या होगा, अब इलेक्ट्रॉन्स अब कैसे और कैसे लाएंगे? ये जो कहानी थी वो तो अब रुक गई ना, सब बीच में तो सब खत्म हो गया। तो अब जब सूरज इस पे आएगा ना, सूरज की 1.5 ईवी जो एनर्जी इसमें आएगी, उससे भी फिर ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेशन होना चाहिए। राइट साइड वाले रीजन के अंदर इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है, वो फिर पोटेंशियल भी है, इलेक्ट्रॉन भी है, वो फिर करंट करना शुरू हो जाता है। फिर ये बिल्कुल ऐसी बन जाती है जैसे बैटरी है, ये सिर्फ पी एन जंक्शन जो पूरा बैटरी बन जाता है। तो फिर उससे आप सारी जितने भी इलेक्ट्रिसिटी है ड्रॉ करना चाहें उससे ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये है Solar Cell, सेल जिसे कहा ना, इसका मतलब बैटरी सेल, इससे आपको फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है। और ये कितने बड़े बड़े, मैंने आपको पहले दिखाया था, ये ये सैटेलाइट इमेज है कि इतने बड़े, वो ऊपर एक फोटो सेल है, राइट साइड पे पूरा वो वो है मॉड्यूल है उसका, third picture on the right, वो बड़े सारे मॉडल इसके साथ लगे हुए हैं। मैंने आपको जिन्ना पार्क की तस्वीर भी दिखाई थी, कितने सारे मॉड्यूल इसके अंदर लगे हुए हैं। और ये नीचे देखें बहुत बड़ा पार्क जो।
चाइना के अंदर अभी इस वक्त ऑपरेट कर रहा है। और ये जो है ये कर्व, एफिशिएंसी कर्व मुख्तलिफ़ किस्म के Solar Cells के लिए जो कि हर साल में कितनी आगे तक बढ़ती चली आ रही है। अब ये देखें कितनी सारी आप वो ऑप्शंस हैं यहाँ पे, कितने सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन कुछ जो है वो मुख्तलिफ डिज़ाइन के हैं। मसलन कुछ थिन फिल्म Solar Cells हो गए, कुछ single crystal solar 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 cell हो गए। ये तमाम स्ट्रक्चर जो है इनका फ़र्क है। तो ऊपर के जितने भी ऊदे कलर के जो है ना वो सब सिलिकन वाले हैं, लेकिन उनका स्ट्रक्चर थोड़ा सा मुख्तलिफ है। तो ये नीचे जो है जो नई चीज़ें जो आ रही हैं, अब नया नया एक चीज़ आई है पेरोव्स्काइट Solar Cells, वो नीचे में चल रहा है। तो ये बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कुछ तो पुराने अभी तक चलते चले आ रहे हैं, कुछ नए हैं जो चलते हैं कभी रुक जाते हैं। जैसे पॉलीमर Solar Cells शुरू हुए थे, बिल्कुल ख़त्म हो गए, उन्होंने कहा तो वो बिल्कुल सबसे ज़्यादा चीप, सबसे आसान तरीका बनाने वाले, जैसे पेंट ब्रश कर दिया और Solar Cell बन गए, लेकिन वो स्टेबल नहीं है। तो उन पर अभी काम चल रहा है कि उनकी स्टेबिलिटी कैसे बढ़ाएं। पेरोव्स्काइट जो है सबसे नीचे जो है पेरोव्स्काइट, वो एक नया new kid on the block जिसे कहते हैं ना, नई चीज़ आई है। अब वो उम्मीद ये है कि उसकी जो स्टेबिलिटी इशू वगैरह वो उसको कर दें आराम से, तो वो सिलिकॉन से भी अच्छा Solar Cell इसका बन सकता है। तो ये बहुत सारे ऑप्शन अब हमारे पास आ गए हैं सब मटेरियल्स को समझने के बाद कि इनमें क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। वो तो वो सिलिकॉन को निकाल के, सिलिकॉन की ख़राबी ये है कि वो एब्जॉर्ब जो है वो बड़ी मुश्किल से करता है और उसकी वजह से उसको बहुत थिक बनाना पड़ता है, तो थिक बनाने से मटेरियल भी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अब ये चीज़ें पेरोव्स्काइट वगैरह जो है वो वन सिक्सटीथ सिलिकॉन की थिकनेस से चल सकता है ये, तो उसकी वजह से कितना सारा मटेरियल में आसानी हो जाएगी। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं इस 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 फील्ड के अंदर जो कि हमने देखे अभी, लेकिन वो अब उसका आगे जाके देखना पड़ेगा कि इसमें से कौन सा ऐसा उभर के आता है जो सिलिकॉन को चैलेंज कर सके। अभी जो है वो सिलिकॉन वही नब्बे पचानवे फ़ीसद तक के Solar Cell जो है वो सिलिकॉन के ही बनते हैं।